हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। इस वीडियो के थ्रू हम लोग Five Year Plan से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज आपके बनने वाले हैं और जो भी क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे गए हैं अब तक Five Year Plan से, तो उससे रिलेटेड हम क्वेश्चंस को डिस्कस करने वाले हैं। ठीक है, अगर आप ये टॉपिक पढ़ते हो तो आपके Five Year Plan से रिलेटेड एक भी क्वेश्चंस नहीं छूटेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पहला question, the concept of five year plan was borrowed from which country? बताइए, ये जो पंचवर्षीय योजना का कॉन्सेप्ट है ये बेसिकली कौन से देश से लिया गया है? बताइए, आयरलैंड, कनाडा, रशिया या फिर यूएसए। तो भैया ये जो Five Year Plan है ये लिया गया था रशिया से। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, who was the first chairman of planning commission? Planning commission के पहले अध्यक्ष कौन थे? बताइए, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, मदन मोहन मालवीय या फिर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर सकते हो। First chairman of planning commission कौन थे? ये थे कौन हमारे? जवाहरलाल नेहरू। अगला क्वेश्चन है, the Khadi and village industry commission was established in which five year plan? बताइए, Khadi and village industry commission जो है ये कौन से पंचवर्षीय योजना में स्थापित की गई थी? ये स्थापित की गई थी in the second five year plan. ठीक है, अगला क्वेश्चन है, what was on the top priority in the first five year plan in India? पहली पंचवर्षीय योजना में टॉप प्रायोरिटी पे क्या था? रेलवे नेटवर्क था, एग्रीकल्चर था, पॉवर्टी रिमूवल था या फिर इंडस्ट्रीज डेवलपमेंट था? मतलब किस पे सबसे ज़्यादा काम करना था, किसको टॉप प्रायोरिटी दिया गया था? तो ये भैया किसको दिया गया था? एग्रीकल्चर डेवलपमेंट को। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, when was the planning commission setup? बताइए, प्लानिंग कमीशन जो है इसको कब सेटअप किया गया था? योजना आयोग की स्थापना कब हुई थी? फिफ्टींथ ऑफ मार्च न्यू दिल्ली में हुई थी, न्यू दिल्ली में हुई थी। साल की बात करें तो 1950। ठीक है, fifteenth of March 1950, location New Delhi. What was the duration of first five year plan? बताइए, पहली पंचवर्षीय योजना का ड्यूरेशन क्या था? एक ऑप्शन और आप ऐड कर लो, 1951 टू 56, ई नंबर। बताइए क्या था फर्स्ट Five Year Plan का ड्यूरेशन क्या था? देखिए, पहली पंचवर्षीय योजना का ड्यूरेशन था क्या? 1951 से लेके 56। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, in which year the second five year plan end in India? बताइए, दूसरी पंचवर्षीय योजना कब खत्म हुई थी?
देखिए पहला वाला कब था, कार्यकाल क्या था, 1951 से लेके 56 तक। तो ऑब्वियसली दूसरा वाला 56 से स्टार्ट हुआ होगा, तो कब तक चला, 61 तक। तो इकसठ, उन्नीस सौ इकसठ, नाइनटीन सिक्सटी वन, ठीक है, खत्म हुआ। ऐसे भी क्वेश्चन आता है, in which year twelfth five year plan end, ये क्वेश्चन तो बहुत बार आया है, तो हो सकता है सेकेंड Five Year Plan पे पूछ ले, तो आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन है, national telecom policy was announce in which of the following year. बताइए नेशनल टेलीकॉम पॉलिसी जो है ये किस वर्ष अनाउंस किया गया था? ये भैया thirty first of May two thousand twelve. चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं, यहाँ पे फोर्थ होगा, ठीक है। चलिए बताइए, in the fourth five year plan how many Indian commercial banks were nationalised. बताइए चौथी पंचवर्षीय योजना में इंडिया के कितने कमर्शियल बैंक को नेशनलाइज किया गया था, उसका राष्ट्रीयकरण किया गया था? ट्वेंटी, ट्वेल्व, फोर्टीन या फिर सेवनटीन। चौथी पंचवर्षीय योजना में जो है चौदह, है ना। ऐसे भी क्वेश्चन आता है कि बताइए चौदह बैंकों को नेशनलाइज किया गया था कौन से पंचवर्षीय योजना में, तो आपको याद रखना है भाई फोर्थ Five Year Plan में, है ना। किसी टाइप से क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे घुमा के, लेकिन क्वेश्चंस इसी से आएंगे ना, बस थोड़ा लैंग्वेज चेंज कर दिया जाएगा, इसलिए आप माइंड में रखना। Which five year plan is also known as liberalisation of economy. बताइए कौन से Five Year Plan को लिबरलाइजेशन कहा जाता है इकोनॉमी का, कहा जाता है किसको, बताइए कौन से Five Year Plan को, एट्थ Five Year Plan को, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, under which five year plan blue revolution started in India. बताइए कौन से पंचवर्षीय योजना के तहत ब्लू रिवॉल्यूशन को स्टार्ट किया गया था भारत में? तो भैया ये स्टार्ट किया गया था सेवन्थ Five Year Plan, और सेवन्थ Five Year Plan का कार्यकाल था 1985 से लेके 90 तक, ठीक है। What was the duration of twelfth five year plan. बताइए बारहवीं पंचवर्षीय योजना का ड्यूरेशन क्या था? 2012 से 17, 2012 to 17। In which five year plan was the Jawahar Rozgar Yojana was launched. बताइए कौन से पंचवर्षीय योजना में जवाहर रोजगार योजना को लॉन्च किया गया था? ये राइट आंसर हो जाएगा सेवन्थ। किस वर्ष लॉन्च किया गया था? 1989, ठीक है।
चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। What was the basic objective of fifth five year plan? बताइए, जैसे फिफ्थ Five Year Plan था तो इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या था? Inclusive growth, highway projects, poverty removal या फिर एग्रीकल्चर डेवलपमेंट। बताइए बेसिक ऑब्जेक्टिव क्या था फिफ्थ Five Year Plan का? इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव था गरीबी हटाओ, पॉवर्टी रिमूवल। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, who gives the final approval to the five year plan of India? पंचवर्षीय योजना को फाइनल अप्रूवल किसके द्वारा दिया गया था? Vice president of India, planning commission, ministry of science या फिर national development council. National development council के द्वारा। अगला क्वेश्चन है, the second five year plan of India was based on the model of. बताइए दूसरी पंचवर्षीय योजना जो है ये कौन से मॉडल पे बेस्ड था? देखिए क्वेश्चन आएगा, पहला पंचवर्षीय योजना भी आएगा, आता है तो हेरोड डोमर मॉडल जो है ये बेस्ड था, मतलब पहला पंचवर्षीय योजना जो था ये हेरोड डोमर मॉडल पे बेस्ड था। और ये क्वेश्चन के अकॉर्डिंग दूसरा पंचवर्षीय योजना पूछ रहा है तो आपको याद रखना है option number A Mahalanobis model पे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, which five year plan focus on growth with social justice and equity? बताइए कौन से पंचवर्षीय योजना का प्लान जो था ये फोकस था growth with social justice and equity, ninth five year plan का। अगला क्वेश्चन है, the eleventh five year plan ended in the year. बताइए ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना कब समाप्त हुई थी, किस साल? 2012, 2007 से, है ना। और लास्ट वाला आपको पता है ट्वेल्थ Five Year Plan 2012 से लेके 17 तक। अगला क्वेश्चन है, mixed economy of India was first introduced in which five year plan? Mix economy जो है ये भारत में पहली बार कब इंट्रोड्यूस किया गया था? Under the which five year plan? Under the second five year plan. अगला क्वेश्चन है, what was the main objective of second five year plan? बताइए सेकेंड Five Year Plan का मेन ऑब्जेक्टिव क्या था? Inclusive growth, poverty removal, railway growth या फिर industrial development. Second five year five year plan का मेन ऑब्जेक्टिव था इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट। अगला क्वेश्चन है, what was the duration of third five year plan? बताइए तीसरी पंचवर्षीय योजना का जो है ड्यूरेशन क्या था?
देखिए तीसरी पंचवर्षीय योजना की बात करें अगर तो इसकी ड्यूरेशन थी 1961 से छियासठ, 1961 टू 66। अगला क्वेश्चन है, under which five year plan was the green revolution started? बताइए कौन से पंचवर्षीय योजना में ग्रीन रिवॉल्यूशन को स्टार्ट किया गया था? Third five year plan. Which five year plan is considered to be the most unsuccessful plan? बताइए कौन से पंचवर्षीय योजना को सबसे अनसक्सेसफुल प्लान माना जाता है? सेकेंड, थर्ड, सेवन्थ या फिर टेंथ? देखिए इसके बहुत दो तीन रीज़न है, मैं आपको बताता हूँ रीज़न। इसको अनसक्सेसफुल इसलिए माना जाता है, पहला तो हो गया आपका इंडो चाइना वॉर जो कि 1962 में हुआ। दूसरा हो गया आपका इसको अनसक्सेसफुल बनाने का बहुत ही ज़्यादा सूखापन होना, है ना, अ, मतलब अच्छे से एग्रीकल्चर का ना उगना। और तीसरा हो गया आपका इंडो पाक वॉर भी हो गया था 1965 में। तो इतने सारे प्रॉब्लम्स की वजह से जो है इसको बहुत ही ज़्यादा अनसक्सेसफुल माना गया था और ये ऑब्वियसली अनसक्सेसफुल था थर्ड Five Year plan आपका, ठीक है, 1961 टू 66। अभी हमने जस्ट देखा थर्ड Five Year plan का। हम्म, चलिए, what was the duration of fourth five year plan? बताइए चौथी पंचवर्षीय योजना जो थी इसका ड्यूरेशन क्या था? चौथी पंचवर्षीय योजना जो था ना इसका ड्यूरेशन था 1969 से लेके 74, ऑप्शन नंबर बी। अगला क्वेश्चन है, what was the duration of first plan holiday? बताइए पहली योजना अवकाश की अवधि क्या थी? ये भी क्वेश्चन बहुत बार आता है। इसकी अवकाश की अवधि थी कहाँ तक? 1966 से 69 तक की, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, what was the duration of sixth five year plan? बताइए सिक्स्थ Five Year plan जो है इसकी ड्यूरेशन क्या थी? छठी पंचवर्षीय योजना की ड्यूरेशन थी 1980 टू 85। अगला क्वेश्चन है, in which five year plan was India's agriculture growth rate the highest? बताइए कौन से पंचवर्षीय योजना में इंडिया का जो एग्रीकल्चर ग्रोथ रेट जो है ये सबसे हाईएस्ट हुआ था, सबसे ज़्यादा हुआ था। वैसे आपको पता होना चाहिए कि एग्रीकल्चर का टॉप प्रायोरिटी कौन सा Five Year plan था, फर्स्ट Five Year plan में। लेकिन आपको बताना है कि इसमें कौन सा Five Year plan में इंडिया में एग्रीकल्चर ग्रोथ रेट सबसे ज़्यादा हुई थी, फोर्थ में, ठीक है। चलिए, in which five year plan Indian Space Research Organisation was established? बताइए इसरो जिसको कहते हैं, है ना, इसरो भी जिसने चंद्रयान थ्री को सक्सेसफुली लॉन्च किया, तो बताइए ये कौन से पंचवर्षीय योजना में इसको स्थापित किया गया था?
फोर्थ Five Year Plan, ठीक है, चौथे पंचवर्षीय योजना में। अगला क्वेश्चन है, which five year plan lastly lasted only 4 years? कौन सा पंचवर्षीय योजना जो है जो केवल 4 वर्ष ही चली थी? 1974 से लेके 1978। और ये कौन सी पंचवर्षीय योजना है? फिफ्थ वाली, पांचवी पंचवर्षीय योजना, जो ये एक अकेली पंचवर्षीय योजना है जो केवल 4 साल तक ही चली थी, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, in which five year plan was the Indian national highway system launched? बताइए कौन से पंचवर्षीय योजना में इंडियन नेशनल हाईवे सिस्टम को लॉन्च किया गया था? फिफ्थ Five Year Plan, ठीक है। What was the duration of second plan leave? बताइए सेकेंड प्लान लीव का ड्यूरेशन क्या था? पहला प्लान लीव का हमने देखा 1966 से लेके 69 तक था, ठीक है। और अगर बात करें सेकेंड प्लान लीव का ड्यूरेशन तो ये था 1978 to 80। What was the main objective of sixth five year plan? बताइए छठी पंचवर्षीय योजना का जो है मेन ऑब्जेक्टिव क्या था? Industrial development, railways development, agriculture development या फिर poverty alleviation, increase in employment. Poverty alleviation, increase in employment. अगला क्वेश्चन है, what was the duration of seventh five year plan? बताइए सेवन्थ Five Year Plan का ड्यूरेशन क्या था? Option number D 1985 to 90। अगला क्वेश्चन है, which five year plan was presented during the tenure of prime minister Rajiv Gandhi? बताइए कौन सी पंचवर्षीय योजना जो है प्रेजेंट की गई थी during the tenure of prime minister Rajiv Gandhi, जिस टाइम पे राजीव गांधी भारत के प्रधानमंत्री थे। Seventh five year plan. What was the duration of eleventh five year plan? बताइए ग्यारहवें पंचवर्षीय योजना का ड्यूरेशन। ये शायद से क्वेश्चन हमने कर लिया है 2007 से 12। बताइए अब what was the main objective of eleventh five year plan? Eleventh five year plan का मेन ऑब्जेक्टिव क्या था? मेन ऑब्जेक्टिव था फास्टेस्ट एंड इंक्लूसिव ग्रोथ। अगला क्वेश्चन है, in which year Indira Gandhi national disability pension scheme was launched? बताइए कौन से वर्ष जो है Indira Gandhi national disability pension scheme को लॉन्च किया गया था। टोटल इस वीडियो में हमने 40 क्वेश्चंस लिया है। लास्ट में आप अपना स्कोर जरूर शेयर करें कि भाई आपके 40 क्वेश्चंस में से कितने क्वेश्चंस करेक्ट हुए और क्वेश्चंस आपको कैसे लगे, वीडियो आपको कैसी लगी, कमेंट में एक बार ज़रूर बताइएगा। 2009।
और ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना में लॉन्च हुई थी, है ना। What was the duration of twelfth five year plan? Twelfth five year plan last वाला मैंने बताया 2012 से 17, है ना। चलिए अगला क्वेश्चन है, in which five year plan was the slogan of food work and production given? बताइए कौन से पंचवर्षीय योजना में जो है फूड वर्क एंड प्रोडक्शन का स्लोगन दिया गया था, नारा दिया गया था, भोजन, काम और उत्पादन का, in the seventh five year plan. Last question, in which year seventh five year plan end? बताइए सातवीं पंचवर्षीय योजना जो है ये कब खत्म हुई थी? 1997 में हुई थी भाई, ठीक है, ऑप्शन में नहीं है, ऑप्शन नंबर ई हो जाएगा, है ना, 1997। तो चलिए वीडियो को एंड करते हैं। वीडियो अच्छा लगा और हमारे चैनल पर आप नए हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।